हेलो दोस्तों, Eduteria का न्यू बुक सामान्य अध्ययन आ गया है 7500 प्लस एमसीक्यू के साथ। इसमें 150 प्रैक्टिस सेट है। आज प्रैक्टिस सेट वन को सॉल्व करेंगे। वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन का काफ़ी अच्छा प्रश्न है जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद उपयोगी होने वाला है, तो आप इसे ज़रूर देखें। मेरा नाम प्रियंका है और मेरे क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रैक्टिस सेट का पहला question, Republican Party of India के संस्थापक निम्न में कौन थे? रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के संस्थापक निम्न में कौन थे? Option D B R Ambedkar. B R Ambedkar Republican Party of India के संस्थापक थे। वर्ष 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा, जिसमें गांधी से असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया गया था, वह सभा किस शहर में हुई थी? वह सभा इलाहाबाद शहर में हुई थी। निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति होम रूल लीग की स्थापना में शामिल नहीं थे? निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति होम रूल लीग की स्थापना में शामिल नहीं थे? H S Olcott. H S Olcott Home Rule League की स्थापना में शामिल नहीं थे। नोआखली घटना के समय महात्मा गांधी के निजी सचिव कौन थे? नोआखली घटना के समय महात्मा गांधी के निजी सचिव कौन थे? Option C Pyarelal. Pyarelal Mahatma Gandhi के निजी सचिव थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया रचनात्मक कार्यक्रम को। रचनात्मक कार्यक्रम को। बंकिम चंद्र चटर्जी की रचना कौन सी नहीं है? पोस्टमास्टर। पोस्टमास्टर बंकिम चंद्र चटर्जी की रचना नहीं है। बाकी दुर्गेश नंदिनी, आनंद मठ, देवी चौधरानी बंकिम चंद्र चटर्जी की रचना है।
वर्ष 1911 में किस सामाजिक कार्यकर्ता ने ब्रिटिश विधान परिषद के समक्ष निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव रखा था? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले ने सामाजिक कार्यकर्ता ने ब्रिटिश विधान परिषद के समक्ष निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव रखा था। निम्नलिखित में से दक्षिण भारत में विजय प्राप्त करने वाला पहला शासक कौन था? दक्षिण भारत में विजय प्राप्त करने वाला पहला शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी दक्षिण भारत में विजय प्राप्त करने वाला पहला शासक था। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति रंपा विद्रोह से संबंधित है? Option C Alluri Sitaram Raju. Alluri Sitaram Raju Rampa विद्रोह से संबंधित हैं। पागल पंथ की स्थापना किसने की थी? पागल पंथ की स्थापना किसने की थी? करम शाह। करम शाह ने पागल पंथ की स्थापना की थी। पानीपत के युद्ध में बाबर के जीतने का मुख्य कारण क्या था? तुलुगमा पद्धति। तुलुगमा पद्धति पानीपत के युद्ध में बाबर के जीतने का मुख्य कारण था। मध्यकाल में जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना किसने की? मलिक उल शर्क ने। मलिक उल शर्क ने मध्यकाल में जौनपुर में स्वतंत्र सरकी राजवंश की स्थापना की। अधिक संख्या में दफनाए गए बच्चों के शवदान प्राप्त हुए हैं जोड़वे संस्कृति से। जोड़वे संस्कृति से अधिक संख्या में दफनाए गए बच्चे के शवदान प्राप्त हुए हैं। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? गुप्त। गुप्त का योगदान अत्यधिक था। धमेक स्तूप कहाँ स्थित है? धमेक स्तूप कहाँ स्थित है? सारनाथ में। सारनाथ में धमेक स्तूप स्थित है।
वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था। यूरोप को उत्तरी अमेरिका से कौन सा सागर या महासागर अलग करता है? यूरोप को उत्तरी अमेरिका से कौन सा सागर या महासागर अलग करता है? उत्तरी अटलांटिक महासागर। शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में भावर क्षेत्र उदाहरण है गिरिपद स्थिति का। गिरिपद स्थिति का शिवालिक शैल समूह के दक्षिण में भावर क्षेत्र उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा सौर परिवार से संबंधित नहीं है? निहारिका। निहारिका सौर परिवार से संबंधित नहीं है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। अनुच्छेद 26। अनुच्छेद 26 है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 40 है ग्राम पंचायतों का गठन। अनुच्छेद 98 है संसद सचिवालय। अनुच्छेद 239 है संघ शासित क्षेत्रों का प्रशासन। Option A right answer. निम्नलिखित क्षेत्रों में किस एक क्षेत्र में राज्य सरकार का स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है? निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक क्षेत्र में राज्य सरकार का स्थानीय इकाइयों पर नियंत्रण नहीं होता है? नागरिकों की शिकायतें। नागरिकों की शिकायतें पर नियंत्रण नहीं होता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? मौलिक अधिकार पर संविधान का भाग तीन यूएसए के बिल ऑफ राइट्स पर आधारित है। संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मृत्यु का अधिकार मूलभूत अधिकार है। भारतीय संविधान एक पूर्ण संघीय संविधान है। भारतीय संविधान के अनुसार मूलभूत अधिकारों को हटाया जा सकता है। प्रश्न के अनुसार गलत कथन ऑप्शन डी हो जाएगा। B C D, option D right answer.
वर्ष 2011 में भारत के संविधान में होने वाले 97 संशोधन का संबंध किस विषय से है? सहकारी संस्थाओं का गठन व कार्य संचालन। सहकारी संस्थाओं का गठन व कार्य संचालन के विषय से है। भारत में संसद द्वारा पंचायत प्रावधान अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार कानून कब पारित किया गया? 1996 ईस्वी में। 1996 में भारत की संसद द्वारा पंचायत प्रावधान कानून पारित किया गया। व्यक्तिगत प्रायोज्य आय पीडीआई एक है। पीडीआई एक है। ऑप्शन बी पीडीआई बराबर व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान गैर कर भुगतान। Option B right answer. PDI बराबर व्यक्तिगत आय माइनस व्यक्तिगत कर भुगतान माइनस गैर कर भुगतान। शरीर के संपर्क में स्प्रिट ठंडी अनुभूति देती है। शरीर के संपर्क में स्प्रिट ठंडी अनुभूति देती है क्योंकि यह अत्यंत वाष्पशील है। क्योंकि यह अत्यंत वाष्पशील है। जब जल जल वाष्प में परिवर्तित होता है तब। जब जल जल वाष्प में परिवर्तित होता है तब वातावरणीय ऊष्मा स्रोतों से ऊष्मा जल में प्रवाहित होती है। हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का प्रतिशत ग्रहण करते हैं और उसे खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। एक प्रतिशत। हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का एक प्रतिशत ग्रहण करते हैं और उसे खाद्य ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। धातु संबंधित रोग आर्सेनिक। आर्सेनिक है फेफड़े संबंधित कैंसर। आर्सेनिक है फेफड़े का कैंसर संबंधित रोग। कैडमियम। कैडमियम है हड्डियों में कमजोरी। पॉलीविनाइल क्लोराइड। पॉलीविनाइल क्लोराइड संबंधित है श्वसन संबंधी समस्या से। बेरिलियम है मस्तिष्क सूजन। Option D right answer.
सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में एसिटिक अम्ल तथा एथिल अल्कोहल के मध्य होने वाली अभिक्रिया कहलाती है एस्टीकरण। ग्रेफाइट में परतों को एक दूसरे से मिलाकर रखा जाता है। ग्रेफाइट में परतों को एक दूसरे से मिलाकर रखा जाता है वांडरवाल्स बलों द्वारा। वांडरवाल्स बलों द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा एक यातायात संचालित नगरों में भूरी वायु बनाने में संबंध है? Sulphur dioxide. सल्फर डाइऑक्साइड एक यातायात संचालित नगरों में भूरी वायु बनाने में संबंध है। किस प्रकार के ऊतक से मनुष्यों में ग्रंथि का निर्माण होता है? उपकला ऊतक से। उपकला ऊतक से मनुष्य में ग्रंथि का निर्माण होता है। मनुष्य की लार में उपस्थित एक घातक लाइसोजाइम किस रूप में कार्य करता है? प्रतिजीवाणुकारक। प्रतिजीवाणुकारक के रूप में कार्य करता है। पौधों में रंध्रों का खुलना एवं बंद होना किस पर निर्भर करता है? स्फीति दाब पर निर्भर करता है। निम्न में से फूल का एक अंश भाग है। निम्न में से कौन फूल का एक अंश भाग है? स्त्री केसर। स्त्री केसर फूल का एक अंश भाग है। सफेद फास्फोरस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक विषैला पदार्थ है जिसका उपयोग रासायनिक हथियार के रूप में किया जा सकता है। यह अत्यधिक ज्वलनशील है और हवा के संपर्क में आने पर स्वतः प्रज्वलित हो जाता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन सी एक और दो दोनों कथन सत्य हैं, सही है। सामान्य ठंड में निम्नलिखित में से कौन सा नासिका संकुलन के लिए उत्तरदायी है? सामान्य ठंड में निम्नलिखित में से कौन नासिका संकुलन के लिए उत्तरदायी है? हिस्टामिन। हिस्टामिन नासिका संकुलन के लिए उत्तरदायी है।
केंद्र कला का निर्माण किस कोशिकांग द्वारा होता है? अंतर्द्रव्य जालिका में। अंतर्द्रव्य जालिका में केंद्र कला का निर्माण कोशिकांग द्वारा होता है। लसिका एवं रुधिर किस ऊतक का उदाहरण है? संवहनीय ऊतक। संवहनीय ऊतक का लसिका एवं रुधिर ऊतक का उदाहरण है। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में खुला बाजार परिचालन, खुला बाजार परिचालन किसे निर्दिष्ट करता है? आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय और विक्रय करना। आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों के क्रय और विक्रय करना खुला बाजार परिचालन निर्दिष्ट करता है। पूंजी खाता परिवर्तनीयता की सिफारिश निम्न में से किस समिति ने की थी? तारापोर समिति ने की थी। तारापोर समिति ने की थी। भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? H H Barrows. H H Barrows भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान है। भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा पारिस्थितिक उष्ण स्थल माना जाता है? पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट को पारिस्थितिकी उष्ण स्थल माना जाता है। विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून। 21 जून को विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्रिक पार्क कहाँ स्थित है? कच्छ में। कच्छ में भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्रिक पार्क स्थित है। निम्नलिखित में से किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा जीभ नहीं बल्कि मन है? स्वाद का वास्तविक स्थान जीभ नहीं बल्कि मन है। महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा जीभ नहीं बल्कि मन है। द सोशलिस्ट नामक समाचार पत्र का प्रकाशन सर्वप्रथम किसने किया था? श्रीपाद अमृत डांगे ने। श्रीपाद अमृत डांगे ने द सोशलिस्ट नामक समाचार पत्र का प्रकाशन सर्वप्रथम किया था।
भैंसा सिंगी नामक जाति किस राज्य में पाई जाती है? भैंसा सिंगी नामक जाति किस राज्य में पाई जाती है? नागालैंड राज्य में। नागालैंड राज्य में भैंसा सिंगी नामक जाति पाई जाती है। H D P E H D P E का पूरा नाम क्या है? Option A high density polyethylene, high density polyethylene. कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी दिए गए हैं, इसे भी देख लेते हैं। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुआ है नर्मदा घाटी से। सर्वप्रथम प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं मेहरगढ़ से। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल के अवशेष मिले हैं दमदमा से। गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं बुर्ज होम से। मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है बुर्ज होम से। जूते हुए खेत, जूते हुए खेत का साक्ष्य प्राप्त हुआ है कालीबंगा से। अग्निकुंड का साक्ष्य प्राप्त हुआ है कालीबंगन एवं लोथल से। युग्म समाधियां का प्रमाण प्राप्त हुआ है कालीबंगन एवं लोथल से। कालीबंगन एवं लोथल से युग्म समाधियां का प्रमाण प्राप्त हुआ है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलती हूँ मैं प्रैक्टिस सेट टू के साथ अगली क्लास में। जय हिंद, थैंक यू.